तो Redmi Note 9 Pro Series हो चुक है India के अंदर launch यानि Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max और pricing आपको देखने को मिले है starting 13,000 रूपे से क्योंकि यह है आपकी Pro Series यानि जब को standard variant रहता है बिना प्रोवाला वो आपका फिला launch नहीं करा गया है और उसका काफी लोग वेट कर रहे है क्योंकि काफी लोगों को चाहिए होते हैं बहते हैं स्पेसिफिकेशन, comprising यानि 10,000 रूपे के रिंज के अंदर तो यहां पर आपको पतातो Redmi Note 9S आपका confirm हो चुका है और आपका confirm कि आपका official first look और आपका launch date तक निकल कर आ चुकी है आपका बात किल तक ने Redmi Note 9S के first look की तो sun map देख सकते हैं official first look आपका सस्ता variant रहने वाला है पर वैसे कोई कमी नहीं करी गई है वो ही आपका नाय डिजान देखने को मिलता है नहीं punch hold display, same display देखने को मिलेगी full HD plus resolution वाली और बाकिया पर बात किज़े अपने rear design के तब वह भी सेम देखने को मिलेगा यहीं वही quad rear camera setup square shape के अंदर और बाकिया हमें पहले सी यह चीज़ पता है कि आपका जहाते कि वही setup देखने को मिलेगा 9 pro वाला यहीं 48 mega pixel का primary, 8 mega pixel का wide angle, 5 mega pixel का macro और 2 mega pixel का depth sensor इसकर आप physical form factor के बात कर ले जाए, main features के बात कर ले जाए तो वह भी आपके सेम देखने को मिलेंगे यहाँ पर यहाँ पर, side mounted fingerprint sensor, IR blaster, dedicated SD card slot and triple slot और USB-C type charging port और battery आपके almost confirm है कि सेम देखने को मिलेगी pro series वाली ही यहाँ पर आपके बहुत जड़ा चांस है कि आपको Metaq के processor देखने को मिलेगा क्योंकि आपको Metaq के processor सस्ते पड़ते कंपनी को और battery power भी दे देते हैं तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा Helio G90T यहाँ आपको देखने को मिलेगा Helio G80 क्योंकि आपको Realme 6i है जो कि आपको 17 March को officially launch होनो जा रहा है यहाँ आपको देखने को मिला है और आपको Realme 6i की pricing में रहने वाली है Note 9S जितनी ही लगबग क्योंकि यह चीज़ हमें पता है कि Realme और Redmi आपके लगबस सेम specification आजकल दे रहे हैं आपके लगबस सेम pricing देखने को मिलती है एक दूसरे को बराबरी के टकर देते हुए चल रहे है वैसे अपर बात के लिए अपने Redmi Note 9S की तो आपको सबसे पहले Malaysia में launch होने जा रहा है यह ग्लोबल डब भी होने जा रहा है 23 स्मार्स को आपको हो जाएगा launch बठ हमें पता है उसके कुछ समय वाद इंडिया के अंदर और बागी कंटिस के अंदर भी लाउंच करा जाएगा वैसे कमेंट्स के अंदर अभी एक चीज़ जरूर बताओ कि Redmi Note 9 Pro Series आपको कैसे लगी है pricing के साब से और यह जापको असता Redmi Note 7S रहने वाला है इसके लिए आप excited हो के नहीं हूँ इसके लिए पर एक चोटी से लाइज वो खर दरा से मिना भूले आपको लाइज शेयर करने स्टीव बिनान की मेहने सफल हो जाती है इसके लिए बागवड़ी चनल पर जाकर देखो लाइक कर दो दूश्य लबादो इसके लिए बादो बदे लाइज देपी स्टीव लाइज दें बाद़ बाद़ दें